नमस्कार गुट्टी की पोठली यूट्यूब में आपका हादिक स्वागत है आज मैं आपके लिए एक और पॉंचू का वीडियो लेकर आई हूँ ये पॉंचू दो साल से लेकर चार-पांथ साल तक के बच्ची को बहुत आसानी से आएगा इस पॉंचू को मैंने दो पार्ट में बनाया है एक पार्ट में हम इसको स्टार्ट करेंगे दूसरे पार्ट में हम इसको कम्प्लिट करेंगे ये मेरे पॉंचू का पार्ट वन है सबसे पहले मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ वैसे तो पोंचू का कोई नाप नहीं होता बस हमारा गला आना चाहिए और जो पोंचू की लंबाई है ये हमारे अपनी पसंद पर निर्पर करती है कि हम इसको कितना लंबा रखना चाहते हैं इंचे टेप से नापने पर इसकी जो लंबाई है इसके लंबाई 19 इंच आई है इसी के साथ जो हमने गले को एड़स्ट करने के लिए हमारे पास यहाँ पर डोरी है और गला वैसे बहुत खुला है और छोटा करने के लिए हमने इसमें डोरी डाली हुई है इसी के साथ डोरी डालने के लिए हमने ये जो जाली बनाई है जाली बिल्कुल एक सार बन कर आई है अगर हमारा इस साइड से हमारी डोरी बाहर आ रही है तो इस साइड से भी बाहर आ रही है अगर यहां पर यह जो हमारी सिलाई है सिलाई से यहां पर डोरी बाहर आ रही है तो इस साइड भी हमारी सिलाई से यहां से डोरी हमारी बाहर आ रही है यह हमारा सेंटर का हिसा है जैसे यह हिसा है सेंटर के हिस्से से दोनों साइड डोरी बाहर है यहां भी सेंटर के हिस्से से दोनों साइड हमारी डोरी बाहर है डोरी की जाली हमने बिल्कूल सेट करके बनाई है आप जब बनाएंगे तो आप देखेंगे जाली किस तरीके से ए एक सार बन कर आई है, इसमें जो डोरी और लटकन है, इसका वीडियो मैंने अलग से बनाया है, यह जो लटकन है इसमें एक छोटा सा पाउच है, यह आप अपनी बिटिया के लिए जुरूर बनाएए, आपकी बिटिया बहुत खुश होकर इसको पहनेगी, इस डोरी का इस्त है, यह भी बताएंगे, लटकन कैसे बनानी है, कैसे जोडनी है, और पॉंचू में हम इसको कैसे डालेंगे, यह सब आपको आमारे डोरी की वीडियो में मिल जाएगा, और इसको बनने में टोटल वूल 201 ग्राम लगी है, यानि 200 ग्राम लगी है, इसमें वाइट कलर की वू 96 ग्राम लगी है, और मेरून कलर की वूर 105 ग्राम लगी है, आए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर मैंने अपनी पॉंचू की एक साइट पूरी कंप्लेट करी हुई है, इसका सिरफ गला रहता है, गला हम इसका बात में बनाएंगे, दोनों साइट के बन पर, तो आए अब हम सेकंड पार्ट बनाना शुरू करते हैं, सेकंड पार्ट बनाने के लिए हमने अपनी सिलाई पर यहाँ पर मैंने अपनी सिलाई में 183 183 फंदे डाले हैं, और इसको सेंटर से मैंने बनाया कैसे है, उसके लिए मैं आपको एक छोटे से पैक्टरन पर बना के दिखा रहे हूं, उसके लिए सबसे पहले जैसे ही आप यहाँ पर फंदे डालें, उसी समय अपने बिल्कूल सेंटर के फंदे पर एक मार्क कर लगा लें, 91 फंदे इधर और 91 फंदे इधर छोड़ कर हम सेंटर के फंदे पर एक मार्क कर लगाएंगे, यहाँ पर य से हम अपने फंदे डालेंगे ऑपनी सींपल तरीके से फंदे में 71 फंदे अधर और 91 फंदे इधर छोड़कर सेंटर के फंदे पर हम मरकर लगाएंगे और मैंने अपने नोनम लुट की पर डाले हैं और इसके उपर मैं दस नंबर के स्लाई पर पना रहे हूं पहला फंदा हमको दोनों साइड से बुनते हुए ही बनाना है अपनी स्लाई के 90 फंदे सीथे बुनने के पाद हम अपने मारकर तक पहुंच जाएंगे और यहां से हम तीन फंदों का इकठा एक फंदा बना लेंगे फंदा हम कैसे इकठा बनाएंगे पहले तीन फंदों को सीथा बिना बुने उतार लेंगे और इस तरह से शलाई लाते हुए हम इन दोनों फंदों का एकठा एक पंदा पर, इसके बार मेरे पास 90 फंदे इधार रहजाएंगे और 90 फंदे मेरे पास इस तरफ रहजाएंगे मारकर मैं फिर से अपनी स्लाइग के उपर लगा लेंगे, फंदे के उपर लगा लेंगे और ये सारी रो सीथी सीथी बनाते हुए कम्प्लीट करेंगे और रॉंग साइट से हम पिल्कु सीथा सीथा बनाते हुए और पहला फंदा बुनते हुए हम wrong side से अपनी सारी row complete करेंगे अब हम दूसरी बार अपने इसी design को repeat करेंगे इस बार marker से एक फंदा इधर और एक फंदा इधर छोड़ने तक के 89 stitches को हम बिल्कूल सिधा सिधा बुनेंगे हर बार एक फंदा कम होता चला जाएगा तीन फंदों का इकठा एक फंदा बनाने का तरीका हमारा बिल्कूल पहले के तरह ही है तीन फंदे बिना बुने सीधे उतार कर इस तरीके से हम तीन फंदों का इकठा एक फंदा बनाएंगे ये रोज सारी सीधी बनाएंगे और वापसी भी सीधा सीधा बनाते हुए आएंगे इस बार मैं तीसरी बार अपने फंदों को कम कर रहे हूँ और तीसरी बार इस सेंटर के फंदे के दोनों साइट एट फंदे है यहां तक मेरे पास अपनी सिलाई पर एटी एट फंदे है और तीन फंदों का एकठा एक फंदा तीसरी बार बना रहे है यह सलाई सीधी बना ली और वापसी भी मैं पहले सीधी बना लेती हूँ चाथी बार और आखरी बार हम अपने फंदे को कम करेंगे और जब हम चाथी बार अपने फंदे को कम करेंगे तो सेंटर के तीन फंदे छोड़ कर 87 फंदे मेर पास इधर होंगे और 87 फंदे ही मेर पास इस सैड होंगे और हमको चार बार अपने फंदों को कम करना है इसके बाद रॉंग साइड से फिर से एक स्लाइसी थी मनाते हुए हम अपने इतने डिजाइन को कम्प्लीट कर लेंगे इस समी मेरे पास अपने सेंटर के मार्कर ये मेरा सेंटर का मार्कर है 87 फंदे इधर है और 87 फंदे ही इधर है और 1-1 39 फंदों के बाद मैंने 1-1 मार्कर लगाया है तीन बार 29 फंदे इधर है 1-2-3 और तीन बार ही इधर है तीन बार ही इस मेरे जो ये सेंटर का मार्कर है इसके तीन बार ही 29 फंदे इधर है 29, 29 और 29 टोटल फंदे 87 हो गए 87 इधर है 87 फंदे इधर है ये मेरा सेंटर का फंदा है अब हम क्या करेंगे जो पहले वाले दो बार है 29 और 29 फंदे शुरू के 29 फंदे यानि 58 स्टिची को मैं अपने स्टिच होल्डर में ले लूँगी अगर आपके पास स्टिच फोल्डर ना हो तो आप से लाई पर भी ले सकते हैं बस इनको उल्टा उल्टा उतारते हुए पहले मैं 58 स्टिची को अपने स्टिच फोल्डर पर ले लेती हूँ यहां पर मैंने अपने 29 फंदे ये और 29 फंदे ये अपने स्टिच फोल्डर पर ले ले हैं अब मेरे को यहां पर अपनी फर्स्ट ग्रेनी बनाने शुरू करनी हैं सबसे पहले मैं आपको इसमें ग्रेनी का नमबर बता देती हूँ, इसमें टोटल ग्रेनी आठ है, हम इसको किस क्रम से बनाएंगे, एक ये मेरी पहली ग्रेनी है, इसके बाद ये दो नमबर के ग्रेनी है, ये ग्रेनी मेरे तेन नमबर की है, ये ग्रेनी चार नमबर पर बने ये वाली ग्रेनी पांच नमबर पर बनेगे, शे नमबर पर हमारी ये वाली ग्रेनी बनेगे, साथ नमबर पर हम इस ग्रेनी को बनेगे, और आठ नमबर पर हम अपनी इस ग्रेनी को बनेगे, एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, अब मैं सबसे पहले अपनी ग्रेनी नंबर एक बना रहे हूं उसके लिए सबसे पहले में को अपनी सेंटर के फंदी लेने है 39 फंदी ये लेने है और एक फंदा सेंटर का जिससे हम लगातार तीन फंदों का एक फंदा करें तोटल फंदी हो जाएंगे 59 यहां से हम बनाना शुरू कर रहे हैं पहले फंदे को दोनों साइट से बुनते हुए ही हमें अपने पोंचु को बनाते रहना है और इस तरह से बनाते हुए हम 28 फंदों को बिल्कूल सिधा सिधा बनाएंगे यानि अपने मार्कर से इस फंदे तक हमें सिधा सिधा बनाते हुए 28 फंदों को कम्प्रीट करना है यहां पर मैंने 28 फंदे सीथे बना लिये हैं, अब मैं यहां पर सेंटर के मार्कर पर हूँ, यहां से बिल्कुल पहले की तरह हम 3 फंदों का इकठा एक फंदा बनाएंगे, बिल्कुल सेंटर है, तीन फंदों का इकठा एक फंदा बनाने के बाद, अब हम इस साइड के भी 28 फंदों को सीधा सीधा बनाएंगे, यहां पर मैंने अपने 28 फंदों को बना लिया है, अब मेरे पास इधर भी 29 फंदे हैं, और इस तरफ भी 29 फंदे हैं, सबसे पहले में दूसरी स्टीच होल्डर पर इन सारे के सारे फंदों को पहले फंदों की तरह ही ले लूँगे, बस उर्टा उर्टा उतारते हुए हमें सारे फंदों को उतारना है, यहां पर मैंने सारे फंदो को स्टी शोल्डर में ले लिया है, अब मैं ग्रेनी नंबर 1 की बैक साइट से बना रही हूं और बैक साइट से में Barbara सारी की सारी रो सीथी सीथी बनानी है तो पहले मैं बैक साइट से रो नंबर 2 कम्प्टीट कर लेती हो सीथी साइट से हम रो नमबर 3 बना रहे हैं और जब रो नमबर 3 बनाएंगे तो हम अपने कलर को चींज करके बनाएंगे अपने क्रीम कलर से या जो भी आपका कलर है उससे हम बनाएंगे पहला फंदा बुंगते हुए हम अपनी ये सारी रो अपने इस मार्कर से एक फंदा पहले रहने तक सारी की सारी सीधी बनाएंगे यहां तक हमने बना लिया है अब हम बिल्कुल पहले की तरह ही इन तीन फंदों का इकठा एक फंदा बनाएंगे और इसके बाद ये सारी रो सीधी सीधी बनाएंगे और वापसे भी सीधी बनाते हुए आएंगे अब हम सीधी साइट से रो नमबर पाँच बनाएंगे अपनी कलर को चींज करते हुए बिल्कुल सीधा सीधा बनाएंगे बिल्कुल पहले के तरह अपने इस मार्कर से एक फंदा रहने तक के हम सारे फंदों को सीधा बनेंगे यहां तक हमनी बना लिया है अपनी मार्कर तक मार्कर को मैं निकाल दूँगे और बिल्कुल पहले कीटार इन तीन फंदों का एक ठाग एक फंदा हम बना लिए और इस रो को भी मैं सारा सीधा बनाओंगे वापसे भी सारे सीधा-सीधा बनाते हुए कम्प्लेट करूंगे अब इसके बाद मैं फिर से दूसरी बार वाइट कलर से बना रहे हूँ वाइट कलर से हो चाहे मेरून कलर से हो बनाने का तरीका बिल्कूल सेम है हम अपने सेंटर के इस फंदे रहने तक सारे फंदे पहले सीधे-सीधे कम्प्लेट करेंगे मारकर तक बना लिया उर बिल्कूल पहले के तारा सेंटर से हम तीन फंदो को कम करेंगे तीन फंदो का इकठा एक फंदा बना रहे हम तब तक अपने फंदो को कम करेंगे जब तक मेरे पास सिलाई में केवल तीन फंदे नहीं रहे जाते और इसी के साथ ही मैं यहाँ पर एक मारकर लगा रहे हूं मेरी यहाँ पर बॉर्डर की चार सरी थी एक तो तीन चार इसके उपर मैंने अपने डिजाइन को बनाना शुरू किया था जब मैं अपनी इस पूरी ग्रेनी को कम्प्रीट कर लूँगी तो मेरे पास इस तरह के यहाँ पर 29-39 सरी बन जाएंगी तो पहले मैं इसको कम्प्रीट कर लेती हूं यहाँ पर हमारे तीन फंदे रह गई हैं और सफेथ हागे को मैंने यहाँ पर काट दिया है इन तीन फंदों को भी बंद करने का तरीका हमारा बिल्कूल सीम रहेगा करने के बाद थागे को हम काटतेंगे यहाँ पर मैंने सफेथ हागे को काट दिया है और अब मैं अपनी ब्राउन कलर के या मेरून कलर के हागे को भी यहाँ से कात कुझे और मैं घीच के बंद करूंगी और इसको मैं यहाँ पर टाइट नहीं करूंगी क्यूंकि इसी लूप से हमने तीन फंदे अपने बनानी है और यहाँ पर मैंने अपनी first ग्रेणी कमप्रिक करेनी है अब मीकों इहाँ पर अपनी सेकंड़ ग्रेणी क्या भिवानियम ए और ये हमारी पहली ग्रेणी थी अब हम इस कम्रेनी पर बनाने के लिए 39 फंदे हम इधर से लेंगे जो हमने स्लाइपर डाले हुए हैं और 39 फंदे हम इधर से उठाएंगे और फिर हम अपनी सारी के सारी ग्रेनी बनाने शुरू करेंगे और उसके लिए हम सबसे पहले हमने यहां से अपने स्टिच फोल्डर से बिल्कुल पहले की तरह ही उल्टा उल्टा बिना बुने फंदों को उतारते हुए 29 फंदों को हम यहां पर उतार लेगे हैं यहां पर मैंने अपने 29 फंदों को स्लाइपर ले लिया है मार्क कर निकाल दूँगी उस्टिच फोल्डर को मैं फिर से बन कर दूँगी अब हम कैसे बनाएंगे अपने इस थाके से ब्राउन कलर के धाके से ही या मैरून कलर के धाके से हमें हमेशा स्टार्ट करना है पहला फंदा बुनते हुए पहले मैं अपनी स्लाइप के ये सारे फंदे सीधे सीधे बना कर कम्प्लीट करूंगे यहां पर मैंने अपने 29 स्टिचीज को सीधा बना लिया है अब मेरे को यहां से फंदों को उठाना है फंदे उठाने के लिए जहां पर मेरी 4 सरी खतम होती है एक, एक, दो, तेन, चार, बिल्कुल यहीं से ही बिल्कुल यहीं से हम अपनी एक फंदे को बना लिए और फिर से बिल्कुल यहीं से किनारे से फिर से बिल्कुल यहीं से ही हम एक फंदे को फिर से उठाएंगे फिर से एक फंदे को हम यहीं से हर एक सरी के बाद हम एक एक फंदे को उठाते चले जाएंगे एक बार मेरूं सरी के बाद एक फंदा उठा लेंगे और एक बार हम फाइट के बाद एक फंदे को उठाते चलेंगे और इसे तरह से जब हम फंदो को उठाएंगे तो मेरे पास यहाँ पर सिलाई में 29 फंदे आएंगे यहाँ पर मैं एक मार्कर लगा रही हूँ मैंने यहाँ से अपने फंदों को उठाना शुरू किया था 29 फंदे इधार आएंगे और 29 फंदे मेरे पास इधार आएंगे और इसी तरह सी बनाते हुए पहले में इस सारे फंदों को यहां तक पिलकुल यहां तक उठा लो यहां तक मैंने 28 फंदे उठाई हैं और एक फंदा हम अपने इस पिलकुल मेरून फंदे से एक फंदा उठाई इसलिए हमने इसको टाइट नहीं किया था अब में पहस 29 फंदे यह हैं और 29 फंदे यह हैं अपनी फर्स्ट ग्रेनी को छोड़ कर इसके बार जो हम पहली बार फंदे को कम करेंगे वो हम रॉंग साइट से इन दो फंदों का इक अठा एक फंदा बनाएंगे बिर्कुल सीधा सीधा बनाना है सीधा सीधा बनाते हुए पहले मैं 28 फंदों को सीधा बना लूँ यानि मार्कर के एक फंदा इधर तक छोड़ने तक सारे फंदों को पहले मैं सीधा बना कर कम्प्लीट कर लेती हूँ यहां तक हमने बना लिया, मार्कर को हम निकाल देंगे और इन दो फंदों का हम इस तरीके से दो फंदों का एकठा एक फंदा बनाएंगे बनाने के बाद यह सारी रो मैं सीधी सीधी बनाते हुए कंप्लेट करूंगे यह रो हमने कंप्लेट कर लिया अब मैं या पर तिसरी रो बना रही हूं वो मने अपनी स्फेत रंगे ठाके के साथ बना रही हूं और इसी तरहां से बनाते हुए मिरको यहाँ पर अपने 28 फंदों को सीधा बनाना है यहाँ पर हम 27 फंदों को सीधा बनाएंगे और जो जो हमारा 28 फंदा है इन दोनों का हम 18 एक फंदा बनाएंगे तो पहले मैं यहाँ पर गिन कर 27 फंदों को सीधा बना लिए यहाँ तक मैंने बना लिया 27 फंदों को और यहाँ से 3 फंदों का 81 फंदा बना लेंगे इसके पाद यह सारी स्लाई हम सीधी बनाएंगे और वापसी भी सीधी बनाएंगे फिर हम इसके उपर मैरून कलर से अपने डिजाइन को आगे पढ़ाएंगे यहाँ पर हमने फाइट कलर से रॉंग साइट से सारी स्लाई सीधी बना ली है इसके उपर फिर से हम मेरून कलर से बनाते हुए अपने यहाँ पर सेंटर के एक फंदा छोड़ने तक सारे फंदे सीथे बनाएंगे यहाँ तक मैंने बना लिया है और बिल्कुल पहले की तरह ही तीन फंदों का इकठा हम एक फंदा बना लेंगे बनाने के साथ इसी तरह से बनाते हुए हम तब तक अपने गेनी को लगातार बनाएंगे जब तक हमारे पास यहाँ पर सारे के सारे फंदे बन्द नहीं हो जाते है यहाँ पर मैंने अपनी सेकंड ग्रेनी दूसरी ग्रेनी भी कंप्रिट कर ली है इसके उपर अब मेरे को तीसरी ग्रेनी बनानी है और तिसरी ग्रेनी हमारी ये वाली है एक, दो और तीन इसको हम कैसे बनाएंगे सबसे पहले इन फंदों को जो हमारे स्टीच वोल्डर में इस समय केवर्ड 29 स्टीचिस ही है इनको पहले हम बिल्कुल पहले की तरह उल्टा उल्टा बिना बुने उल्टा उल्टा उतार के सारे फंदे पहले हम स्लाइप पर लेंगे यहां से हम नया धागा लगाते हुए और पहला फंदा बुनते हुए पहले हम इन 29 फंदों को पूरे का पूरा सीधा सीधा बनाएंगे यहां पर मैंने अपने 29 स्टीचीज को बिल्कुल सीधा बना लिया है और यहां पर मैं एक मार्कर लगा रहे हुँ अब मिल्कुल यहां से नीचे से अपनी चार सरी छोड़ते हुए एक एक तो तीन चार बिल्कुल यहीं से ही एक फंदे को मिल्को उठाना है इस तरीके से जैसे हमने अपनी ग्रेनी नमबर दो में अपने फंदो को उठाया था इस पहली वाइट सरी से नीचे नीचे हमें दो फंदे उठाने हैं उसके बाद बस हर एक सरी के बाद हम एक फंदे को उठाते चले जाएंगे और टोटल फंदे मेरे पास यहां पर 39 हो जाएंगे तो पहले में सारे फंदों को यहां तक उठा लेके हैं यहां पर मैंने 28 फंदे उठा लिये हैं और 29 वा फंदा जो है वो हम पिल्कूल अपने इसी फंदे से उठाएंगे और इस फंदे से हमको तीन फंदे उठाने हैं अब इसके बाद रॉंग साइड से गिनकर पहले में 28 फंदों को सीधा सीधा बनाओंगी यानि अपने इस मार्कर के एक फंदा रहने तक सारे फंदे पहले में सीधे बनाओंगी यहां तक मैंने बना लिया सबसे पहले में मार्कर को निकाल दूंगी और फंदा अपनी उल्पे हाथ के स्लाईपर यहां से सबसे पहले हम दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे अब मैं पास इधर भी 28 फंदे है और ये फंदा मेरा सेंटर का है और अब मैं पहले ये रो सारी की सारी सीधी सीधी बनाते हुए कम्प्रीट करूँगी यहां पर मैंने अपनी ये रो सारी की सारी कम्प्रीट कर ली है इसके उपर मैं फिर से अपनी वाइट कलर के साथ बनाऊंगी और बनाऊंगी मैं यहां से अपनी ये मेरा सेंटर का फंदा है इस फंदे से एक फंदे रहने तक यानि 27 फंदे मैं सीधे बनाऊंगी यहां पर मैंने 27 फंदे बना लिए अब इन तीन फंदों का इक अठा एक फंदा बिल्कुल पहले की तरह ही बनाऊंगे इसके उपर ये सारी सलाई हम वाइट कलर से सीधी बनाऊंगे और वापसी भी हम वाइट कलर से सीधी बनाते हुए आएंगे और इसी तरह से बनाते हुए तब तक बनाऊंगे जब तक हमारे पास सारे फंदे बंद नहीं हो जाते ग्रेनी नमबर दो और ग्रेनी नमबर तीन दोनों बिल्कुल सेम हैं यहां पर मैंने अपनी तीन ग्रेनी पूरी कंप्लेट करनी है इसके उपर मेरे को अपनी ग्रेनी नमबर चार बनानी है ग्रेनी नमबर चार हमारी यह है एक तो तीन और चार ग्रेनी नमबर दो और चार यहां ग्रेनी नमबर तीन और चार में किवल इतना ही फरक है जब हमने ग्रेनी नमबर दो और तीन बनाई थी तो पहले हमने यहां से 29 फंदे जो हमारी स्लाइपर थे वो लिये थी फिर हमने इधर से इधर अपने फंदों को उठाया था ग्रेनी नमबर 3 में भी 39 फंदी हमारे पास पहले हमने स्लाइपर लिए फिर हमने 39 फंदों को उठाया है लेकिन ग्रेनी नमबर 4 जब बनाएंगे उसमें पहले हम अपने 39 फंदों को उठाएंगे और फिर हमारे स्लाइप पर जो 39 फंदे हैं उनको हम सीधा बुनेगे ग्रेनी नमबर तो और चार में केवल इतना ही फरक है तो अब मैं आपके सामने ग्रेनी नमबर चार बना रही हूँ ग्रेनी नमबर चार बनाने के लिए सबसे पहले ये स्टीच होलडर अपना खोलने के साथ एक बार पहले मैं सारे के सारे फंदों को अपने दूसरे स्टीच होलडर पर करूँगी तभी हम अपने फंदों की बनाई कर सकेंगे बिल्कुल उल्टा उल्टा लेते हुए पहले हमें सारे फंदे अपने दूसरी अपने इस्ति छोल्डर पर लेने हैं सारे फंदे पहले मैंने अपने दूसरी इस्ति छोल्डर में लिये हैं अब मैं यहां से यहां से यहां से अपने फंदों को उठाते हुवे इधर आऊंगी बिल्कुल अपने इसी फंदे से जो हमने कस के बंद नहीं किया था बिल्कुल ठीला सा रखा था वहां से सबसे पहले हम एक फंदे को बनाएंगे फंदे हाम अपने मेरून कलर से ही उठाएंगे दोनों धागों को कस के पकड़ के पहला फंदा बना लेंगे एक बार ब्राउन कलर की सरी से एक फंदा उठाएंगे मेरून कलर की सरी से और एक बार हम अपनी वाइट कलर की सरी से एक फंदे को लगातार उठाते हुए पहले मैं यहां पर उननतीस फंदो को उठाऊंगे मेर को यहां पर अपनी मेरून कलर की चार सरी छोड़ने तक एक दो तीन और चार यहां तक फंदे उठाने हैं एक फंदा मेरून से पहले और एक फंदा मेरून के बाद उठाएंगे यहां तक मैंने अपने फंदो को उठा लिया है एक फंदा मेरून कलर से पहले और एक फंदा हम मेरून कलर से बाद उठाएंगे तो मेरे यहां पर स्लाइमेट टोटल फंदे 29 हो गए हैं इसके बाद मैं अपने इस स्टीच होल्डर से गिन कर अपने 29 फंदो को सीधा बनाओंगे यहां तक अपनी मार्कर तक 29 फंदे में सीधे बनाओंगे यहां पर मैंने अपनी 29 फंदो को कम्प्रीट कर दिया है उस तीच होल्डर में बन कर दूंगे अब मेरे को रॉंग साइड से बनाना है रॉंग साइड से में को सबसे पहले अपनी 28 फंदो को सीधा बनना है अब मैं अपनी रॉंग साइड से बना रहे हूं रॉंग साइड है लेकिन बनाना सीधा सीधा ही है और बिलकुछ सीधा सीधा बनाते हुए पहले हम यहां पर 28 फंदो को सीधा बनाएंगे 28 फंदो को बनाने के बाद अब मेरको सेंटर के रॉंग साइड से पहली बार हमें दो फंदे कम करने दो फंदो का इकठा एक फंदा कम करने और यह स्लाई हम सारी की सारी सीधी सीधी मनाते हुए कम्प्रीट करेंगे यहां पर मैंनी अपनी मैरून कलर से एक बार दो रो बना ली हैं अप मैं यहां पर वाइट कलर से आके बनाऊंगी और वाइट कलर से बनाते हुए पहले मैं 27 फंदो को सीधा सीधा बनाऊंगी यानि अपने सेंटर के फंदे से एक फंदा रहने तक 27 फंदे सीधे सीधे कम्प्रीट करेंगे 27 फंदे बनाने के बाद सेंटर के तीन फंदो का इकठा एक फंदा हम अपने पहले वाले तरीके से करेंगे और इस रोग को सारा का सारा सीधा सीधा ही बनाएंगे और इसी तरह से अपने फंदों को बंद करते हुई तब तक बंद करेंगे जब तक हमारे पास सारे फंदे पूरे की पूरे बंद नहीं हो जाते तो हमारी ग्रेनी नमबर चार कम्प्रेट हो जाएगी यहां पर मैंने अपनी चार ग्रेनी बिल्कुल कम्प्रीट कर ली है इसके उपर मेरे को अपनी पांचवी ग्रेनी बना रहे है एक, दो, तीन, चार और पांच इस पर हमने इस ग्रेनी को बनाना है ग्रेनी नमबर चार और पांच बिल्कुल सेम है जैसे हमने ग्रेनी नमबर दो और तीन बिल्कुल हमारी एक जैसी थी, वैसे ही हमारी ग्रेनी नमबर चार और ग्रेनी नमबर पांच बिल्कुल एक जैसी है, हम अपने इस साइड से यहां से ग्रेनी नमबर चार से अपने फंदों को यहां से चार अपनी सलाई पर 29 फंदे उ 28 फंदे बनाएंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे और फिर से 28 बनाएंगे और इसी तरह से फिर से बनाते हुई सारे फंदे बंद करने पर तक हम अपनी ग्रेनी नमबर 5 को रिपेट करेंगे. यहां पर मैंने अपनी पांच ग्रेनी कम्प्रीट कर ली है, फर्स्ट पार्ट में केवल इतना ही है, इसके उपर हम सेकंड पार्ट में बनाएंगे, जदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो, प्लीज इसे लाइक करें, शेयर कर कमेंट्स जुरूर करें, जलती ही मिलेंगे गुट्टी की पोठली में, एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहें, गुट्टी की पोठली, नमस्कार, धन्यवाद,